इसमें सबसे पहले आपको रशीदा के पिक्चर दी गई है, जो की न्यूस पेपर पड़ रही है, वो एक हैडलाइन देखती है जिसमें की 100 years ago, यानि की 100 साल पहले, वो ये कॉशन करती है की 100 साल पहले के बारे में हम कैसे जान सकते हैं, finding out what happened, कल की जैसे कोई भी बात हो, वो हम न्यूस पेपर से, रेडियो से जान सकते हैं, अगर लास्ट इयर की बात है, तो वो तु जैसे किसी को याद हो, उससे पूछ कर पता कर सकते हैं, बड़ जो 100 years ago, उससे कैसे जान सकते हैं, what can we know about the past, past के बारे में हम कई तरीकों से जान सकते हैं, जैसे कि जो लोग हो कैसे कपड़े पहनते थे, कैसे घरों में रहते थे, और जैसे हंटर, हर्डर्स, फार्मर्स, मर्चैंट्स, प्रिस, क्राफ्ट परसंस, आर्टिसंस, मुजिशियन, एन साइंटिस, इन सब के बार को मैप में नर्मदा के बारे में पूछा गया है कि नर्मदा नदी के बारे में जानिये आप, मिलियन्स ओफ इयर्स अगो, लोग इन नदीयों के किनारे रहते थे, वे यहां कई सालों तक रहे, इन में से कुछ स्किल्ड गैदरर्स भी थे, जो कि अपना फूड खुद एक फूरेस से गैदर करते थे, और वे जानवरों का शिकार भी करते थे, उन में से कुछ एक्सपर्ट हंटर्स भी थे, नेक्स्ट हम बात करेंगे सुलेमान और किर्दर किर्दर हिल्स के बारे में, सम उफ दा एरियाज वेर विमेन और मैन फर्स बिगन तो ग्रो ग्रोप सच सबसे पहले उन्होंने शीप, गोट और अधर कैटल्स को रेर करना शुरू किया, और वो गाउं बसाकर यहां पे रहने लगे थे, नेक्स्ट अब अगर अब गारो हिल्स के बारे में देखें, जो की सेंट्रल इंडिया के विंद्यास के नोर्थ इस्ट में है, तो यह कि हम इसमें इंडियास रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज को ट्रेस करना है, ट्रिब्यूटरीज क्या होती है, कुछ ऐसी स्मॉलर रिवर्स होती हैं, जो की लार्ज रिवर में जाकर मिल जाती हैं, अबाउट 4700 एर्स एगो, सम उफ दे अर्लियास सिटी फ्लॉरिश्ट लोग बसने लगे थे, लोकेड दा गंगा एंड इस ट्रिब्यूटरी काल्ड दा सोन, गंगा नदी और उसकी ट्रिब्यूटरी जो की सोन नदी कहलाती है, उसको देखना है, इन एंशिन टाइम्स ता एरिया एलोंग दीज डिवर्स टू दा साउथ ओफ ता गंगा वाज प्राचीन समय में इन जो गंगा के किनारे का जो एरिया था, उसे मगद के नाम से जाना जाता था, इसके इस एरिया के जो शासक थे, जो रूलर्स थे, वो बहुत ज़्यादा पावरफुल थे, और उन्होंने एक बहुत बड़े राज्य की स्थापना की थी, और गंग्ड होते थे, उसके एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक उसकी ट्रैवलिंग की थी उन्होंने, कभी कभी क्या था कि वो हिमालिया जैसे उंचे परवतों, पहाडियों, मौंटेंस थे, इंक्लूडिंग हिमालिया, डैजर्ट, रिवर्स, और सी मेड जर्नी डेंजरस एड टाइम, जो कि उनकी यात्राओं को काफी जोखिम भरा, काफी मुश्किल और डैंजरस बनाते थे, वो एरिया थे जैसे कि परवत पहाडिया, रेगिस्तान और नदिया, फिर भी वो लोग इन लोग इन इस एरिया से यात्राएं करते थे, उनके लिए कुछ भी इंपॉसिबल नहीं जो आदमी और और ओरत थे, वो भी एक सान से दूसरे सान पर जाया करते थे, चीजों की तलाश में अपने जीवनियापन के लिए, as also to escape from natural disasters like flood or drought, कभी-कभी उन्हें ये जो natural disasters होती हैं, जैसे कि floods और drought, इनकी वज़े से भी एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता था, जैनाओं के साथ, दूसरे राज्यों पर भी आकर्मन करते थे, और उन पर जीत हासिल करते थे, इसके अलावा कि जो मर्चेंट्स होते थे, वो भी कारवाज में ट्रैवल करते थे, कारवाज वो होते हैं, जिसमें ये बहुत बड़ा एक ग्रुप बनाकर पैदल ट्रैवल क करते थे, मर्चेंट्स उसको कहते हैं कारवाज, उसके अलावा वो शिप्स पर भी वैल्यूएबल गुड्स जो की कीमती चीज़ें होती हैं या ज़रुत की चीज़ें होती थी, उन्हें भी एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाते थे, और जो धार्मिक गुरु होते थे, वो भी लोगों को शिक्षा देते थे, उन्हें अच्छी सलाहें देते थे, और एक गाउं से दूसरी गाउं भी भूमते रहते थे, Stopping or to offer instruction advice on the way, finally some people perhaps travel driven by spirit of adventure, और हो सकता है कुछ लोग की सिर्फ अपने adventure के लिए भी travel करते होंगे, Wanting to discover new and exciting places और नए नए जगाउं को खोशने के लिए, कुछ interesting places को खोशने के लिए भी वो यात्राएं करते थे, All these led to the sharing of ideas between people और इन सभी यात्राओं से लोगों को एक दूसरे के विचारों को जानने का भी मौका मिला होगा, Why do people travel nowadays? Next, हम देखेंगे कि जो आज के लोग हैं, वो traveling कैसे करते हैं, Look at map one once more, Hills, mountains and seas from the natural frontiers of the subcontinent, इधर आप map में देखिए, कि जैसे कि जो hills होती हैं, जो mountains थे, जैसे कि हिमालयाज है, यहाँ पे गारो hills है, और जैसे कि Arabian Sea है, Bay of Bengal है, यह एक तरहें से उस country के लिए physical borders बनाते थे, यह इनके होने के बाद कोई दूसरे लोग जल्दी से आसानी से इन सिमाओं को पार करके यहाँ पे आ नहीं सकते थे, और इसके माँ हैं कि who wanted could and did scale the mountains and cross the sea, लेकिन कुछ लोगों की जो will power इतनी strong होती है, वो यह सोचते हैं कि हाँ हम इने पार करके आ सकते हैं, तो ऐसे कुछ लोग इन पहारों को पार करके और समुद्रों को cross करके आए भी होंगे, पीपल फ्रॉम एक्रोस दाफ्रॉंटियर्स औलसो केम इन्टू दा सब कॉंटिनेंट एंड सैटल्ड हेर, तो इसके बाद जो लोग इस कॉंटिनेंट पर आए, यहां पर बाहर से कहीं आए, वो लोग यहीं आकर बस गए, इस मूवमेंट्स ऑफ पीपल एंडिजड आर कल्चरल ट्रेडिशन्स, तो यह जो लोगों के आवागमन थे, लोग जो बाहर से यहां पर आए थे, तो कई सो वर्षों से लोग जो पत्थर को तराशने कां, कार्विंग स्टोन मतलब पत्थर पे कोई डिजाइन बनाना, उसे खोद कर, उसे कहते हैं कार्विंग, और जो म्यूजिक था उसको बनाना, और यहां तक कि उन्होंने जो फूड को कुप करना था, उसके भी अलग-अलग तरीके अपनाए थे, हमारे देश के लिए, मेंली हम इंडिया और भारत जैसे दो नामों का यूज करते हैं, जो इंडिया शब्द है, वो इंडिस नदी से आया है, जिसको की संस्कृत में सिंधु कहते हैं, तो जो इरानी थे और जो यूनानी लोग थे, वो नोर्थ वेस्ट की तरफ से 25 साल पहले आये थे, और वो इंडिस को इंडिस के बारे में जानते थे, और इंडिस को वो हिंडोस और इंडोस कहकर पुकारते थे, इसलिए इस एरिया के जो इस्ट में जो एरिया था, उसको उन्होंने इंडिया कहा, और जो भारत नाम है, वो इंडिया के जो नॉर्थ वेस्ट में रहने वाले लोगों का एक ग्रुप था, उसके लिए यूज किया जाता था, और इसके अलावा इसको जो पैंतिस साल पहले संस्कृत में रिगवेद लिखा गया था, उसमें भी इसको मेंशन किया गया है भारत नाम को, लेटर इट वस यूज फॉर दा कंट्री, जो की बाद में देश के लिए यूज होने लगा, ओके स्टूडेंट्स, नेक्स टॉपिक्स के लिए हम नेक्स वीडियो में देखेंगे, थैंक्यो,